ओम पितृदेवताभ्यो नमः। Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। पितृ पक्ष में भूल करके भी ना करें पांच गलतियां, नहीं तो पितृ हो जाएंगे नाराज और पितृदोष आपको लग सकता है। सबसे पहले आप ध्यान दें कि पितृदोष की वजह से क्या परेशानी आती है। दोस्तों, साल में सोलह दिन के श्राद्ध पक्ष आते हैं, जिससे पितृदोष दूर होता है। श्राद्ध पक्ष में अगर हम पितरों की पूजा करते हैं तो हमारा पितृदोष दूर हो जाता है। यह सोलह दिन पितरों के माने जाते हैं और पितृ पृथ्वी पर आते हैं, पितृलोक से पृथ्वी पर आते हैं और अपने वंशजों के घर यानी अपने अपने घर जाते हैं कि हमारे वंशज हमारे नाम से क्या पूजा पाठ कर रहे हैं, क्या दान पुण्य कर रहे हैं। और जिस घर में पितरों के नाम से ब्राह्मण को भोजन न कराया जाता हो, बुजुर्गों को भोजन न कराया जाता हो और पितरों की पूजा ना होती हो, वहाँ से पितृ निराश होकर के जाते हैं और फिर पितृदोष लगा लग जाता है। पितृदोष के कारण धन नहीं रुक पाएगा, आप कंगाल हो जाएंगे, गरीब हो जाएंगे, घर में कोई ना कोई बीमार रहेगा, लड़ाई झगड़े होंगे, आपका घर बर्बाद हो जाएगा एक तरह से। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखें, सोलह दिन के जो पितृ पक्ष आता है, पितरों की पूजा नियमित रूप से करनी है। अगर आप पितरों की पूजा करते हैं तो घर धन से भर जाएगा और खुशियां ही खुशियां आपके जीवन में आएंगी। दोस्तों, सबसे पहला कार्य आपको करना है कि प्रतिदिन पीपल वृक्ष पर पितरों के नाम से जल अर्पण करना है। एक लोटा ले लें, जल भरें, उसमें दूध डालें, काले तिल डालें और हाथ में हरी दुर्वा लेकर के ओम पितृदेवताभ्यो तर्पयन्ताम ऐसा कह करके पितरों के नाम से जल देना व दीपक जलाना है और मीठा रख के परिक्रमा करनी है। पितृपक्ष में पांच कार्य नहीं करने हैं। पहला, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। दूसरा, पितरों को अपशब्द नहीं बोलना है। तीसरा, घर में कोई भी तामसिक भोजन नहीं बनना चाहिए। लहसुन, प्याज, मीट, मांस आदि का प्रयोग बिल्कुल ना करें। जीरा, खीरा आदि चीज़ें बिल्कुल ना खाएं। इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। प्रतिदिन पितरों के नाम से आपको पंचग्रास निकालने हैं। पहला अग्नि का, दूसरा गौ का, तीसरा कुत्ते का, चौथा पीपल वृक्ष का, पांचवा कौवे का। ये पांच ग्रास जरूर निकालने हैं और थोड़ा सा ग्रास आप पीपल वृक्ष के नीचे भी चढ़ा करके आएँ। नियमित रूप से गौ माता का पूजन करना है और घर में गंगा जल का छिड़काव करें, गौमूत्र का छिड़काव करें। प्रतिदिन भगवान की पूजा पाठ करें। पितृपक्ष में जितना हो सके उतना आपको दान पुण्य करना है। अगर आप इस प्रकार से पूजन करते हैं तो आपकी किस्मत बदलेगी और हर मनोकामना पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम पितृदेवताभ्यो नमः।